इस कोरोना काल में आपने कई सारे लोगों को अपनी जिम्मेदारियों से भागते हुए देखा होगा, कई सारे लोगों को इस विपदा के घड़ी में अवसर बनाते देखा होगा। कालाबाजारी करने की तस्वीर भी हमने आपको दिखाई और साथ ही साथ लगातार कई सारी ऐसी तस्वीरें सामने आ रही है जिसे देखकर हम सभी आश्चर्यचकित हैं। लेकिन इन सब के बीच पिछले ग्यारह महीने तीन सौ पैंतीस दिनों से लगातार अपना काम कर रही निशी सभी के लिए एक उदाहरण है। जी हाँ, निशी एक लैब टेक्नीशियन है जो लगातार ग्यारह महीने तीन सौ पैंसठ दिनों से काम कर रही है। दस से बारह घंटे वो पीपीई किट पहनती है और कोरोना संक्रमित मरीज है या नहीं इसका पता लगाती है, यानी कि वो टेस्ट करती हैं। उनका कहना है कि पीपीई किट पहनकर उनका शरीर तो थक जाता है लेकिन दिल नहीं थकता। वो लगातार इसी दृढ़ निश्चय के साथ लोगों की सेवा करेंगी और इस महामारी में लोगों की सेवा के लिए आगे भी तत्पर रहेंगी। क्या है निशी की कहानी, कैसे वो इस जज्बे के साथ लगातार काम कर रही है, आपको सुनाते हैं। लगातार ग्यारह महीने तीन सौ पैंतीस दिन तक बिना कोई छुट्टी लिए लगातार काम कर रही है patna की निशी पांडे। निशी पांडे एक लैब टेक्नीशियन हैं। Bihar के स्वास्थ्य विभाग ने इनकी प्रतिभा को देखते हुए कोरोना महामारी की जांच में लगा दिया है। निशी पांडे भी जांच में ऐसी लगी हैं कि उन्हें यह काम अब लोगों की सेवा लगने लगा। प्रतिदिन दस से बारह घंटे पीपीई किट पहनकर लोगों का आरटी पीसीआर और एंटीजन टेस्ट करती है। पिछले साल से शुरू हुआ ये सिलसिला अभी तक खत्म नहीं हुआ है। निशी पांडे ने दो हज़ार दस में patna के पंडारक पी एच सी में ज्वाइन किया था, लेकिन जैसे ही कोरोना महामारी शुरू हुई इनको डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी की तरफ से डेप्यूटेशन पर patna ट्रांसफर कर दिया गया। patna के गार्डनर रोड अस्पताल में लोगों के कोरोना संक्रमण की जांच करती है। प्रतिदिन लगभग दो सौ लोगों का स्वैब लेकर लैब में भेजती है। निशी की मानी तो अब तक इन्होंने पचास हजार से ऊपर लोगों का टेस्ट किया है। इस ग्यारह महीने की तपस्या में निशी के परिवार वालों ने उनका खूब साथ दिया। निशी के पति राजेश कुमार आयकर विभाग हैदराबाद में हैं। निशी के छोटे छोटे दो बच्चे हैं जिन्हें खुद संभालना होता है। हालांकि आजकल निशी के माँ भाई बहन मिलकर पूरे दिन बच्चों को संभालते हैं। निशी बताती है कि पूरे दिन पीपीई किट पहनकर काम में परेशानी तो होती है, साथ ही पूरा शरीर थक जाता है, लेकिन लोगों की सेवा के आगे ये सब मैटर नहीं करता। उन्होंने बताया कि पूरे एक साल में वो कभी बीमार नहीं पड़ी, यहाँ तक कि संक्रमित मरीजों की जांच की, लेकिन वो कभी संक्रमित नहीं हुई है।
तो वाकई निशी पांडे इन दिनों लगातार लोगों की सेवा में तत्पर हैं। आगे भी उनका कहना है कि वो ऐसे ही लोगों की सेवा करती रहेंगी। अब तक निशी के माने तो करीब पचास हजार से भी ज़्यादा लोगों का उन्होंने टेस्ट किया है। साथ ही साथ उन्होंने इस बात की भी जानकारी दी कि संक्रमित मरीजों का टेस्ट करने के बावजूद वो अभी तक संक्रमित नहीं हुई है। हम भी भगवान से उनके लिए यही दुआ करते हैं कि वो यूं ही लोगों की सेवा में तत्पर रहे और उनके जज्बे को सलाम है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहें News4Nation के साथ। नमस्कार।